नमस्कार वायर के इस बातचीप में आपका स्वागत है, हमारे साथ आद चर्चा में जाने मानवधिवायर कारे करता हर्शमंदर जी है, हर्शमंदर जी अभी ही कुछ दिन पहले यूपी का दोरा करकर वापस लोटे है, मुजफर नगर गए थे वो, और जहां पर हमने देख होई, और ऐसे सिर्फ मुजफर नगर में ही इस तरीके के वाक्या नहीं हुए, वहां बिजनौर में, लखनौ में, बनारस में, महू में, आजमगर में ऐसे कई सारे जिले हैं, जहां पर पुलीस ने काफी बरबरता के साथ प्रदर्शन कारियों पर अटैक किया है, लेकिन इस बीच अचानक से हमने देखा कि जहां पर बात पुलीस की बरबरता की हो रही थी, वहीं पर यूपी में आदित्यनाथ सरकार ने लगातार ये कहने की कोशिश की है, कि प्रदर्शन कारियों पर हिंसा की वारदाते काफी बढ़ गई थी, और प्रदर्शन कारी जो हैं व कि जो यूपी से घूंग कर आये हैं, कि वहां पर कैसा माहौल है, किस तरीके से वहां पर अभी ये जो C.A.A. के खिलाफ और N.R.C. के खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं, उसकी क्या स्थितिय है, और यूपी गवर्मेंट किस तरीके से ये पूरी जो जन उभार है, उससे कै कैसे डील कर रही है, उसको किस तरीके से समझने की कोशिश कर रही है, तो नमस्कार, नए साल की बहुत बहुत शुब कामना है आपको, और सर ये आप मुझफर नगर खूम कर आए, आपने वहां पर कई सारे वहां के लोगों से मिलें, वहां के पुलीस वालों से भी आपने बात की होगी, तो उसके बारे में जरा बताएं कि क्या हुआ था और कैसे, मतलब अभी क्या माहौल है वहां पर, लेकिसे सिर्फ मुझफर नगर की बात नहीं है, मेरे साथ ही मेरत भी गए हैं, और कई जगों में गए हैं, आज इंफर एक्संबर में कुछ साथ ही गए हैं, जो वहां की तस्वीर जो उभर के आ रही है, बहुत ही खतरनाक और डरावना एक तस्वीर सामने आ रही है, मुझे रखता है कि यह कोई अतिशोक्ती नहीं होगी कि अधितिनाद सरकार ने एक तरहें से अपने जो मुस्लिम नागरिक हैं उनके प्रदेश के उन पे जंग छ खेड़ा है, वही अलिगर्ड में अलिगर्ड मुस्लिम यूनिवस्टी में भी उसके तुरन बात गया था, वहां जो हालाद देखे हैं और जगों में हम देख रहे हैं, लिखे मैं आईस अधिकारी रहा हूं, मैं कई जिलों में करेक्टर आए, छे जिलों में करेक्टर रह मैं ऐसे वक्त में 84 के दंगों को हैंडल किया हूं, जो रत्यात्रा वाले दंगे भी हैंडल किये हैं, मैं जानता हूं कि प्रशासन कैसे काम करता है। पुलीस प्रशासन संप्रदाइक भावना से काम करे ये ये पहले रहा है इन फैक्ट में रहनते रहा है दो हजार दो में भी मैंने काम किया दो हजार तेरह जो मजफन नगर के ही दंगे थे वहां मैंने देखा है इन सब जगों में पुलीस द्वारा एक तरह से उसमें संप्रदाइक द्रिश्टी से जो संप्रदाइक हिंसा होती है उसको बढ़ावा मिलता है इसमें तो आज नया क्या है यूपी में ये समझना जरूरी है देखे प्राया मैंने देखा है कि पुलीस की भूमिका है वो दो तरीकों से काम करती है माइनॉर्टीज के खिलाव एक तो वो कारवाई नहीं करते हैं वो सबसे बड़ा तरीका है कि जिसको इंग्लिश में आई कॉल इट कल्पबल इनक्शन मतलब ये तो एक तो हमें हमें मतलब हम सक्षम नहीं है कि हम आक्ट करें ये एक अलग बात है ले कि वो माइनॉर्टीज को मानें वो 84 में भी हुआ सिकों के खिलाव और कई दंगों में मुस्लमानों के खिलाव हुआ कंदामल में क्रिस्टिंज के खिलाव जो हिंसा हुई ये उसका एक पैटर्न है एक दूसा तरीका जब पुलीस और ज्यादा वो है पुलीस फाइरिंग डिस्प्रोपोर्शनेट ये भी आंकरे ही बताते हैं कर जूरिशल कमिशन बताते हैं कि पुलीस की जो कारवाई होती है फाइरिंग वो कहते हैं कि हम भीर को चाटने की कोशिश करें लेकिन उसका बहुत जादा हिस्सा माइनॉर्टीज का रहता है ये भी एक तरीका हमने द जब आप गिर रहे हैं तो आप इतना एक नया आयाम में हम पहुंचे हैं इस सामसेदाएक नया बेंचमार्क जिसमार्क वो है कि पुलीस ही दंगाए बन गयी है और ये हमें समयना बहुत जरूरी है तो जैसे हम कई घरों में गए और उन में जो जो मैंने जो द्रिश्चे मतलब आख भर जाते थे दिल बहुत एक तरह से सरम की भावना मैसूस हो रही थी क्योंकि मैं क्या देख रहा था मैं देख रहा था कि उनके घर में सब कुछ नश्ट कर दिया गया है मतलब कोई फ्रिज है टीवी है उनके बरतन है तो बच्चों के के लोने इवन कैश जगों में गये जहां लोग संपन थे या शादिया होने वाली थे जहां पैसे थे लाखों रुपे की भी बात हुई तो जो मैंने दिश्ट देखे बहुत और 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 जो फैमले रात के अंधेरे में कर रहे हैं और परिवार मतलब के बुजग लोग हैं औरते हैं उनके को पकड़ के ले जाना ये सब हमने देखा लेकिन जो आपको समझना जुरूरी है कि कि ये दिश्ट मैंने पहरे भी देखे हैं चौरासी में भी देखे दोजार दो में भी देखे और मुजफरनगर में भी देखे फरक ये था कि दंगाए जो काम करता हैं वो काम पुलीस न कुछ जगों में उन्होंने नहोंने पताया कि वरदी धारी के साथ कुछ गेर वरदी धारी भी थे लेकिन कई जगों में आरेफ का युनिफॉرम या जो खाकी युनिफॉरम में लोग घुसके वहां इनके जो बैटन्स हैं उसके टुक्रे देखे तोपी मिली और उन्होंने उस तरहें का जो लोग बताते हैं कि जो मुस्लमानों के खिलाफ जो गंदी बातें की कही जाती है वो बातें वो कह रहे हैं चला चला के लोगो डरा के किसी के प्रतिरहम नहीं लेकिन पुलीस दंगाए बन जाए वो मैंने देखा वहां बड़ी मात्रा में एक चीज़ कहना चाहता हूं कि ऐसा नहीं कि देश में कहीं नहीं हुआ है ये लगभग वह है जो कश्मीर में होता है और तीस सालों से हो रहा है कि यूनिफॉर्म फॉर्सिज लोगों के घरों के अंदर जाके लोगों को पीटना उनके सामान को नश्ट करना वो एक तरह के दृश्या जो मैंने देखा इसको मैं मानता हूं कि ये और जो बातें लोग ने कहीं और ये अलग अलग लोग ये ऐसा भी नहीं कि हम कई अलग घरों में गये तो लोग बताते हैं दो ताने वो जरूर देते थे एक ताना ये था कि आज़ादी चाहते हैं तो दीचे हम आज़ादी दे रहे हैं ये है तुम्हारी आज़ादी ये एक बात बार बार का है को ये जो पूरा जो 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 पूरा जो सैलाब देश भर में प्रोटेस्ट का है उसमें आजादी की शब बार बार इस्तमाल होता है। वो तो स्लोगन बन गया है। जी इन्यों के टाइम से ही हमने लेका। वो अडाप्ट हो गया है इस वाले में तो आप तुम्हें आजादी चाहिए हम दिखाते हैं आजादी। लेकिन उस से भी एक गंभीर बात लोग ने बताएं और अलग लोग ने बताएं और ओग एक चाहिए थे कि ये गर आप हमारा हो जाएगा। तुम तो पाकिस्तान जाओगे। अब तो वाक तागा है पाकिस्तान जाने का और ये घर तो हमें ही मिलेगा अब ये ये उस तरहें की बात है जो हम पार्टिशन की कहानिया सुनते हैं मेरा परिवार भी राउल पिंडी के हैं जो लोग घुसते थे और पर आपके घरों पर कब्जा करते थे उस तरहें की बात की जाती थी कि ये अब होने वाला है तो यह बहुत साफ है कि वहां की पुलीस नहीं यह पूरा C.A. N.R.C. को यह समझा है कि यह एक तरह से R.S.S. की दृष्टिकों में जो अन्फिनिश्ट बिजिनस ऑफ पार्टिशन मतलब बत्वारा का जो अधूरा काम है वो यह है कि कि जो मुसल्मान हिंदुस्तान में रहेगे हैं उनको भी जाना पड़ेगा तभी उनके हसाब से यह दो देशें, मुस्लिम पाकिस्तान और हिंदू हिंदूस्तान, वो पूरा होगा, हम लों का मानना है कि मुस्लिमान हर तरह से इस देश के बराबर के लादे क्या है, जिसका एक हमने उधारन ये भी देखा कि मेरट के एस भी खुले आम वीडियो में कह रहे हैं कि इनको पाकिस्तान जाने है तो वो तो वीडियो में कैच हुए, ये लोग ने बार बार बताया कि लोग ने कहा कि तुम तो पाकिस्तान जा रहे हो और ये घर तो हमारा होगा, हमारा मतलब हिंदून का होगा तो यह जो मैंने देखा है, कई और बहुत क्रूरता है अच्छा, मस्जिद, मस्जिद को तोड़ना, वो भी पुलीस तो आ रहा है. फिर से दंगाए करते हैं, यहां मस्जिद को पुलीस ने तोड़ा है. मदरसे के अंदर पुलीस ने मारा है. और वो जानते हैं कि गलत करें इसलिए पहले CCTV को तोर तोर के फिर जाके ये काम ये करते हैं तो इस इस डिली जो मैं कहरा हूं कि जब मैं कहरा हूं कि एक एक नया बेंचमा के आया हम इस ये अच्छली जिसे इंटरनेशनी क्राइम सगेंस्ट युमाइनिटी कहते हैं जब सरकार ही एक तरह से एक कम्यूनिटी का इडिन्टिफाइड कम्यूनिटी के खेलाफ अगर एक तरह का जंग छेड़ देता है वो हम उत्तर प्रदेश में देख रहे हैं आई एक बात जो सामने बात आई क्योंकि यह जो जारी जो प्रदर्शन हो रहे है जो पूरा जो दिख रहा है वो केरला में भी हुए बंगाल में भी हुए बदीब्रदेश चाजस्तान में हुए मैं देश भर में जा रहा हूँ कई रैली ज मैंने अड्रेस किये हैं लाख लोग निकल रहे हैं पूरा शांती से देश का जंडा लेके सम्विधान के पक्ष में नारे हैं देश के प्रति महबत के नारे हैं कहीं भी किसी तरह की भी हिंसा नहीं है क्यों हिंसा उनी जगों में हैं जहां बीजेपी पावर ने हैं जी वही मेरा सवाल था कि दिल्ली पुलीस जो संटर के अंडर है यूपी करनाटका यहीं पर इस तरीके से फाइरिंग की गट्राएं हो रहे हैं वह कुस्तर करनाटका जो बिल्कुल सामसदाइक हिस्सा है यहीं जगें फाइरिंग भी हुए है हिंसा भी हुआ है पुलीस तो आइटिंग कोई भी देख रहा है तो वह समझ पा रहा है कि वह क्या हो रहा है देश में एक बिल्कुल गांधी जी के रास्ते में जिसको सिविल डिस वीडिन्स कहा जाता है एक जन आक्रोश लेकिन बहुत चान्ती के साथ कि हम कागज नहीं दिखाएंगे उस तरहें का सिविल डिस वीडिन्स का मूव्मेंट निकला है समझान की बात हो रही है समिधान का प्रेयंबल पढ़ा जा रहा है राष्ट्रिगान आया जा रहा है मतलब जैसे मैं का कई रैलीज में मुझे बलाया गया है बोलने के लिए एक बिल्कुल एक उर्जा होती है कि इस तरहें का भी विरोध हो सकता है लेकिन जो हम दुश्य उत्र प्रदेश में देखें वो बिलकुल अलग है मैं यहां अलीज़ मुस्लिम यूनिवरस्टी की भी बात लियाना चाहता हूँ अलीज़ मुस्लिम यूनिवरस्टी में पंदार रात को ये जामिया में पुलीस ने ट्राइबरी में जाके और इस तरहें की जो बच्चों के साथ स्टूर्ट के साथ जो किया उसके खबर जैसे अलीगर में पहुंचा अलीगर में भी कई दिनों से शांती पून तरीके से बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे थे ये खबर निकली तो लोग बाहर निकले बड़ी संक्या में लड़के और आर एफ का फॉर्स बिलकुल गेट के बाहर ही था और उसके बाद जिस तरह से ये विवादत है कि स्टूर्ट की तरफ से अगर कोई हिंसा हुई या नहीं हुई मान लीजिए कि उन्होंने बैरियर तोड़ा या पत्थर फेंके भी तो हमें मैं प्रशासिन में रहा हूं मैं सिखाया जाता है जिसको प्रोपॉर्शनिट रिस्पॉन्स और जो बल प्रयोग बिल्कुल आखरी स्टेज पे तो क्या हो जब मैं गया था सौ टीचर एकटा हो गए थे अपने आप मुझे समझाने के लिए क्या हुआ उनके साथ क्योंकि उनके दिल में इतनी जादा आत्रोश्टी उन्हें कहा कि ऐसा नहीं स्टूडन्स कभी कभी उ तेज़त होते हैं किसी मामले में तो पहला स्टेप आइस चांसलर फैकल्टी को बलाते हैं कि स्टूडन्स के साथ वो बैठे हैं उनको समझाईश दे वो नहीं हुआ और पुलीस को अगर इजाज़त भी दी जाती है कि वो यूनिवरस्टी के अंदर आए तो उसके फिर कई स्टेप्स होते हैं वार्निंग दिया जाता है फिर लाटी चार्ट पर यह जिस तरहें से वो घुसे बिलकुर जैसे आप टेरिरिस के खिलाव जाते हैं और वहां के रेजिस्टर आइचली पुलीस के सर्विंग पुलीस आफिसर हैं यह भी बहुत विचितर बात है कि उत्त वो भी प्रशासन कि रिष्टी से उस यूनिवर्स्टी को देखता है वो उससे साफ देखता है आपको क्या लग रहा है कि एंडी टीवी में आकर मुक्यमंत्री आदेतेनात नहीं यह कहा कि हम बदला लेंगे और उसके बाद से हर जगा में कानपुर हो या मेरट हो या कि आपको लग रहा है कि इसमें किसी भी तरीके का पैटर्ल इमर्ज हो करा रहा है या प्री प्लैंड तरीके से हुआ है नहीं देखिए ओ जो मैं अलीगर का भी कह रहा था उन्होंने मैं तब रेजिसरा ने खुद मुझे कहा ही जब पुलीस ओफसर वो कहे कि हमने स्टन ग बड़े विस फोर्ट के साथ और इतना उसमें शोर और रोशनी होती है कि आप कुछ वक्त के लिए बिलकुल स्थम्प हो जाते हैं तो वो जैसे आप टेर्रिस्ट आउस उसमें जा रहा है उससे इंजरी भी बहुत सीरिस हो सकती है तो एक बच्चे का हाथ उस ग्रिनेड मे उसका हाथ उड़ गया है एमप्यूटेट हुआ है मैं मिला उस लड़के से ही इस डॉक्टरल स्टूडन्ट मतलब आप आप क्या कर रहे हैं लोग के हॉस्टल के अंदर घुस घुस के उसमें उनको चेस कर रहे हैं और हर जगे वो कह रहे थे जैस्री राम के नारे पुरा आदिते नात में योगी कहने में मुझे बहुत संकोच है क्योंकि योगी से कोई कलतना अलग किसम के होती है श्री आदिते नात श्री अजय बिष्ट जो वहां के मुख्यमंतरी हैं और जिनने खास चुना गया और आप याद करें कि अगर उत्तर प्रदेश एक स्वतंतर द एक्चुली नफरत के भाशनों से बहरा रहा है हम हम उससे पहले उनका क्या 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 अकम्प्लिश्मिंट था सिवाई ये मतलग मुसल्मानों के खिलाफ जितना उनने जहर उगा ले अब जो वो कहरें बदले की बात उनने एक क्लियर मेसेज दिया है कि आप ये करें देख कश्मीर में देखा है क्श्मीराइजेशन आफ क्या हम चाहते हैं कि कश्मीर में जो हालत है और जो वो हम उतर प्रदेश में भी लाएं कश्मीर के लोगों ने तीस साल तक कितना कुछ जेला है सिक्यूरिटी फॉससे के हाथ हम उससे शमिनगी और उसको समाप्त करने के इसकी कोई जिम्मेदारी एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूं कि जो अधिकारी है, S.P. है, S.P. है, D.M. है, उनके बारे में भी मुझे बहुत समिनगी होती है, मैं जानता हूं किसी अधिकारी को इस तरहें के आदेश, स्वीकार करना या इस तरहें का संकेत, मानना, कि वो इजाज़त दें या बढ़ावा दें कि उनके पुलीस दंगाई बन जाए ये मतलब उनको शर्मिंद्गी होनी चाहिए मतलब मैं तो मेरे कोई शब भी नहीं है लेकि आम इनसान दंगा करे एक अपराद है आपकी जिम्मेदारी है कि आप आपको सम्विधान ने आपको के तहट एक विवस्था बनी है आप उस विवस्था के हिस्से हैं आपकी जिम्मेदारी है कि आप कमजोर की रक्षा करें और इनसाफ करें और ऐसी सिती में आप उसका हिस्सा बन जाएं ये ये शिम्मिन की बात है और एक आखरी बात इसमें मैं कहना चाहता हूँ कई लोग ये कहेंगे आपके जो विवस्था भी ये कह सकते हैं कि अरे भाई क्या कर सकते हैं जो पुलीस है वो है ही साम्प्रदाएक मैं जो जो लोर कॉंस्टिबली है इसके बारे में में बहुत स्ट्रॉंग विवस्थैं क्योंकि मैंने उसी उसी पुलीस फॉर्स को लीड किया है और मैंने देखा है कि आप सही रास्ता आइस लीडर्शिप आप उनको कहें कि आपको इंसाफ करना है खराब से खराब दंगे में मैंने देखा है कि वो आपका साथ देते हैं, वो बिलकुल मानोर्टी को प्रोटेक्ट करते हैं और उनको गर्भ भी होता है कि हम तो प्राब्लम लोर पुलीस फॉर्स का नहीं है, प्राब्लम लीडर्शिप का है, जो अड्मिस्रीटिव लीडर्शिप है और पुलिटिकल लीडर्शिप है, उनकी है, उनकी है अगर पुलीस फॉर्स अगर पुलीस फॉर्स इस तरहें से करे, उसकी जिम्मेदारी प्लीज ये और जब ये मामला आगे बढ़ेगा तो आंत में, गुजरात में भी पुलीस कमिशनर और डीजी ने कहा, अर्ये हम क्या कर सकते तो पुलीस तो ऐसे ही साम उन्हें और मैं जब उन से बात की तो मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि उन्हें एग्जाक्ली वो शब किये, कि मेरे पुलीस फॉर्स ने तो पूरा सही किया और ये किया और वो किया, जैसे इस में यूपी में भी एक बात, अलीगर के जो एस पी है, आका शुलहरी, उनका काफी वीडियो वाइरल हुआ, कि वो किस तरीके से अलीगर मुस्लिम युनिवर्सिटी को ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, कि आप लोग पीस्फुल करते रहे हैं, और आपकी बात मैं उपर के पोलिटिकल लीडर्शिप तक पहुचाऊंगा, लेकिन जिस दिन अलीगर मुस्लिम युनिवर्सिटी में तब वो इंचार्ज नहीं थे उस समय, बिल्कुल, सब लोग कह रहे थे कि वो बहुत फैर थे, और कोई हिंसा नहीं होती, तो प्री प्लाइन तो बहुत क्लियरली है, और जिस तरहें से, और फिर सीसी टीवी आप क्यों, तोड़ते वे आप अगर आपको लगता है कि आप सही काम कर रहे हैं, तो आप सीसी टीवी क्यों थो रहे हैं, लेकिन एक सवाल यहां से, आप वहां पर गए, और जैसा आपने कहा कि यह पूरी तरीके से एक स्टेट स्पॉंसर्ट क्राइम है, वहां पर आपने मुस्लिम समाज से भी बात किया मगर आपने गैर मुस्लिम समाज से बात किया, उनके बीच में किस तरीके का यह एक अंडिस्टैंडिंग है, जहां पर आगर मुझफर नगर में जहां पर इस तरीके से हो रहा है, उनीक है परवसी या मुस्लिम कॉलिमी में तो वो क्या कह रहा है? बहुत अच्छी सवाल, अच्छा सवाल है, और मेरत में तो जिसको होट परसूट कहते हैं, चोटे चोटे गल्यों में, अब देखिए अगर आप चेस भी कर रहे हैं, तो अब एक चोटी गल्यों में आप क्यों उसको और जातर सारे जखम बुलिट के शरीर के उपरी भाग में, तो जन तो है, इस बात मतलब हमारी कमी रही है कि हम गैर मुस्लिम समधाय से नहीं मिल पाए, और मेरे मन में भी ये सवाल अभी भी है, क्योंकि ये पिछले तीन सालों से जो लिंचिंग का सलसला शुरू हुआ, और मैंने कुछ साथियों ने तै कि हम लोग कारवाने मह चाहबत एक चालो करेंगे, कि जहां जिस घर में भी किसी को भीरदवारा इस तरहें से पीट-पीट के बहुत क्रूरता से मारा गया है, हम उनके घर जाएंगे और ये कहेंगे कि आप अकेले नहीं हम आपके साथ हैं, और हमेशन मिनगी भी है, और आपको इनसाफ की लड़ में देखता रहा, सवाल पूछता रहा, कि किसी हिंदु ने बचाया होगा, कोई आपके, कोई तो बीच में पड़ा होगा, जब भीर मार रहे थी, किसी ने तो रोका होगा, बाद में किसी ने आपकी साहिता की होगी, और कि कुछ तो हैं समाज में बचा है, और हर जगे यह यही जवाब होता था कि किसी ने साथ नहीं दिया और मैं बहुत आशावादी हूं देश को बहुत प्यार भी करता हूं अपने लोगों को सोचता हूं कि कुछ इंसानियत लेकिन वो आशावी मेरे कुछ तूटने लगी थे पिछले कुछ सालों में यह जो पिछले दो हफ़तों से एक उबार निकला हैं जहां पे आम हिंदुस्तानी नौजवान खड़े होके कह रहे हैं कि हमें हिंदु मुस्लमान के तोर पे बांटना हम अजाज़त नहीं देंगे और महबत के लिए हम लोग दोने कठे लड़ें साथ खड़ें हैं इस से वो उमीद फिर से खड़ी है उत्तर प्रदेश में क्या हालत है यह मैं अभी तक यह मेरे मन में भी बहुत बड़ा सवाल है और आपके वियूवर्स के माद्यम से मैं उत्तर प्रदेश के जो मजॉर्टी कम्यूटी में उन से मैं ही सवाल भी यही पूछूँँगा कि आप, किया आप सहमत हैं कि आपके मुक्यमंत्री आपके ही प्रदेश के सामानया नागरिकों को के ऋपर जंग छेड़ दे और इस तरह से, इस खुरूरता से उनके उपर कारवाई करें आप सहमत हैं कि ने क्योंकि ये सबस्वाल उनके सामने ये सवाल तो रहेगा कि क्या इस तरीके का वो पुलीस राज्य चाहते हैं कि जहां पर किसी एक समुदाए को टार्गेट किया जा रहा है कल किसी और समुदाए को सबाल यही ए कि मैं ये इतिहास बार बार बताता है कई बार हम लोग सोचते हैं कि चले वो दूसरे लोग है उनके साथ हो रहा है हमाइसाथ तो नहीं हो रहा है मैं क्या चिन्ता है लेकिन एक तो इनसानियत के तोर पे वो बहुत ही जिंतनिया सोच है अगर हम सोचते हैं कि हमें फरक नहीं पड़ता कि हमारा परोसी के साथ इतनी नानसाफ ही हो और मैं चुप बैटू लेकिन लोग लोग को ये समझना भी जुरूरी है कि परोसी के घर में आड़ लगे तो उसकी लप्टे हमारे तरफ भी आएंगी क्योंकि आप अपने बच्चों को किस तरह का समान में बढ़ा करना चाहते हैं आप क्या चाहते हैं कि आपके बच्चे इस नफ्रत की भावना से बढ़े हूं ये तो एक सवाल है और दूसरा कि आज मसल्मान कल दलत परसों किसी जाती विशेश के खिलाफ अगर सरकार का सरकार जैसे वो कहते हैं कि खून का जब अगर वो एक आदत होने लगे तो कहीं वो रुकेगी नहीं मेरे दो सवाल है एक तो क्या आपने ये सारा जब ये जन सहलाब बढ़ रहा था तो यूपी सरकार ने पूरा जो एक अपने जो एक्शन तो इस तरीके के जो एक्शन थे दभिशे थी वो तो किया ही उसके बाद से ये चलता आ रहा है कि जिन लोगों ने दंगा किया उनका हम प्रापटी सीज कर लेंगे कमसे फांसो के लगभग लोगों को ये नोटिसस मिली है यूपी में कि आप अगर दंगे में थे तो आपको फाइन भी देना होगा और सरकार ये उनके पास सरकार के पास हक है कि उनकी जितनी भी प्रापटी है उसको वो जब्द कर ले तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहिए ये भी पहले ये तो हुआ वही बदला वाले घोशना के बाद जो क्योंकि हमने कभी ऐसा पहले जाट हुआ था दोहजार सोला में जहां पर लगभग ये बताया जाता है कि 35,000 करोड या 45,000 करोड उनका नुक्सान वह उससे पहले गूजर एजिटेशन भी हुआ था तो अलग अलग जो यही मुझफर लगर में दंगे हुए थे इतनी बुरी प्रॉपर्टी जलाया था तो ऐसा कभी कारवाई नहीं हुआ है और आज वही मुख्यमंत्री जो इस तरीके के अगर आप आदितेनात के जो इलेक्शन एफिडेविट में उनका पब्लिक राइटिंग और इनी तरीके के केसेस है सारे तो वही आज मुख्यमंत्री है और व वही जो जंग वाली बात है और बदले की बात है वो अलगर तरीकों से तो उनका जो आर्थिक तरीके से भी उनके कमर को तोड़ देने की एक कोशिश है जो मुख्यफर नगर दंगों में भी हमने एक लेवल पर देखा था यही था कि उनका आर्थिक रूप से भी खत्म कर दिया जाए लेकिन वो एक मतलब बहुत बुरा हुआ जैसे मैंने का यह सारे दंगे लेकिन वो दंगाई ने किया और पुलीस ने होने दिया यहां पुलीस खुद ही कर रही है और यह जो प्रॉपरटी का इतना विचित्र है कि मैंने वो उसके जो हाई कोट के निदेश और उसमें यह कहा गया कि जुडिशल तरीके से कि अजै उस वक्त दंगा कर रहे थे उन्होंने यह संपत्ती तोड़ा इसलिए आपके उपर मैं यह कर रहा हूं एक पूरी प्रक्रिया कि बाद आखिर मैं मैं करूं तीन दिन नहीं निकले च्छे दिन नहीं निकले और आप ने तेय कर लिया कि यह सारे किसी भी अदालत में किसी भी कोट में यह तै ही दंगा यह और इनको नोटिस भी जबना है कि दनगा किया भी है कि नहीं और उस लिस्ट में डेक रहा हूं की जो लाटधी है पुलीस की उसके पो तोट तोटा है जिसको आपने पीड़ते हूए लाठी तोड़ दी, वो लाठी की भी जम्मेदारी आपकी है, कि आप उसका भरपाई करें, हम किस, कहां जा रहे हैं? तो एक इंटरनेशनल लो में अच्छली एक श्रीनी रहता है, Crime Against Humanity, और मैं बहुत गंभीरता से ये बात कह रहा हूँ, मैंने एक लेख भी लिखा था हिंदू में, मैंने ये कहा कि हमें पहचानना होगा है, कि जो उत्तर प्रदेश हम देख रहे हैं, वो एक Crime Against Humanity है, जहां सरकार ने खुल के अपने ही एक identified समुदाए के खिलाव जंग छेड़ा है, जो सम्विधान और इंसानियत दोने के मतलब बिलकुल विप्रीट और वो एक Crime Against Humanity हम अगर इजाज़त देंगे, तो पता नहीं हम कहां पहुंचेंगे, मैं मुझे वही लग रहा था कि जो जो चेहरे में देखके आया हूँ, और मैं मानता हूँ कि बहुत कुछ अन्याएं, नानसाफी, मैनॉर्टीज में ने देखा है, लेकिन ये एक किसम का जाख्राम है, जो मुझे नहीं लगता है कि ये भर भी सकता है, तो ऐसा कहा जा रहा है कि F.I.R. जो पुलीस ने लॉज़ की है, उसमें 20 हजार, 22 हजार, कहीं 50 हजार, एनॉनिमस लोगों के खिलाफ किया है, तो ऐसा क्या हो सकता है कि किसी को भी पकड़ लिया जाए? तो उसका उदेश्य भी यही है कि किसी को हिम्मत ना हो कि वो शिकायत करें, क्योंकि जब इस अन्नेम्ड एफियर इतनी संख्या में, हजारों की संख्या में हो, मतलब हम किसी को भी पकड़ से ऐसा कह रहे हैं कि लॉयर जो राजस्तान से आये थे हमने भी उसका रिपोर्ट डाला है वायर में वो किसी के बेल अप्लिकेशन लेकर आये थे उनको भी पकड़ लिया गया है ऐसा भी हुआ है अलिगर मुस्लिम यॉनिवर्सटी में मैं जब गया था तो बच्चे बता रहे थे वो तो 21 साथ स्टूर्ण्स को एक दिन में उन्हें खाली भी कर ले था थोड़े स्टूर्ण्स मिले तो एक लड़का आया था उननीस साल का था और इतना डरा हो शिकायत करने के त्यार नहीं है पुलीस उनको उठा के ले गए और हाथ तोड़ा पीट पीट के हड़ी तूटके और फिर उसके हाथ को ऐसे मरोरते रहे और वही जो कटवा वगएरा इस तरहें के चीज़ें बोलते रहे पिर उन्होंने अपना शरीद दिखाया और वो पुलीस ने उनको नंगा करके ल शान थे लेकिन वो बच्चा आया और कहा कि मैं शिकायत ने कर सकता क्योंकि मुझे इतना डर है ये यूनिवर्स्टी अथॉर्टीज ने एक तरफ कहा है कि कोई शिकायत करे तो उस स्टूडन को एक तो एक्सपेल किया जाएगा और उनके खिलाब एने से तक केसिस दरस हो स स्टूडन्स यहां भी और उत्तरफिदेश के जो आम जो लोग इन स्टूडन्स को छोड़के अब मतलब पुलीस ने आपको पीट पीट के मारा है आपको डर है कि मैं कहीं सरकारी हस्पिताल में जाओं और वो वो उसमें M.L.C. हो जाए तो मेरा नाम आ जाएगा और फिर म बेर मुस्लिम समाज जो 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 ऐसा यह चीज एकसेप्ट नहीं कर पा रहे हैं उनके मन में भी डर कहीं न कहीं होगा कि हमारे उपर ही कारवाई शुरू हो जाएगी सतर के लगबग एक्टिविस्ट जिन्हों ने यह आवाज उठाई जो थोड़े बहुत लोग ने तो एक जंगल राज भी जंगल के साथ अन्याए है मुझे उसके भी कुछ नीतिया होती है एक क्या हम इजाज़त देंगे और पूरे बाकी देश में इतने सुन्दर तरीके से एक तरहें से लोक तंत्र को हम एक बार फिर उसकी खुश्पू उसकी महक कि किस तरहें से शांत पून तरीके से हम अपने सरकार से असेहमती ब्यक्त कर सकते हैं ये एक तरफ हम देख रहे हैं और ये हम उत्तर प्रदीश में देख रहे हैं एक क्राइम अगेंस्ट हुमैनिटी ही है कि वहां के मुझे मंत्री ने इतनी नफरत की अजाज़त और एक तरह से बढ़ावा आखरी सवाल सर यही रहेगा कि आपने ये कहा कि सरकार ने मुसल्मानों के खिलाफ एक तरीके से कम्यूनिटी के खिलाफ जंग चेड़ दी है लेकिन कहीं आपको ऐसा लगा उत्तर प्रदेश में या किसनी और स्टेट्स में कि यहां पर इस पूरे जो पुलीस है आपको एक बार पर बहुत अच्छा सवाल है हमारा जो अब तक हम देख पाए हैं जगे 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 जा रहे हैं कि मारे जाने बारे लोग ट्रायर गरीब होते हैं कोई अपने काम से भाग रहा है कोई यह मजदूर लेकिन जो घरों में गये वो आचली ऐसे मुसल्मान ल उनके घर में हर चीज थी जो मेरे और आपके घर में हो सकता है और लोग बताते हैं कि पुलीस के इन्फॉर्मर्स ही बताते हैं कि यह संपन है यह समानिया है इनके हाँ शादी हो रहे हैं कि एक घर में हम गए थे बुजग आदमी 75 साल के थे रोना उनका बंद ही नहीं हो कि दो उनकी जो पोतियां थी उनको उनकी शादी की तैयारी थोड़े दिनों में हो रहा था, पुरा सामान था, पैसे थे, तो तो दोनों किसम के लोग, मुझे लगता है जो आर्थिक रूप से जो प्रहार हो रहा है, वो उस कमेंटियों में लूट भी हुआ है क्या? लूट भी हुआ है, पैसों का, कैश का, और पुलीस के दविशों में ही हुई, पुलीस दौा है, और कोई है नहीं है, और कोई है नहीं है, वो ही तो मैं कह रहा हूँ कि जो कम, ऐसा नहीं है कि मैंने पहले ऐसा विनाश लोग के घरों का नहीं द बहुत बहुत शुक्रिया आपका हर्ष जी, पुलीस ही दंगाई बन गई है उत्तर प्रदेश में और ऐसा हर्ष और कई उनके साथ ही जो है वो जब उत्तर प्रदेश से वापस आए तो उन्हें यह कहा है, क्या हम इस तरीके का एक राज्य चाहते हैं जहां पर मतलब सारे क्राइम्स चल रहे हैं लेकिन स्टूडेंट्स पर और इस तरीके के प्रदर्शन कारियों पर इस तरीके का हम लोग क्या यह जायज है, इस सवाल के साथ हम इस चर्चा को समाप्त करेंगे, नमस्कार. झाल को समाप्त करेंगे, नमस्कार.